Creatinine हमारे शरीर में पाया जाने वाला एक वेस्ट प्रोडक्ट होता है, जिसे किडनी हमारे ब्लड से फिल्टर कर यूरिन के रास्ते बाहर निकालती है। दरअसल creatinine test से हमें ये पता चलता है कि किडनी कितना बेहतर काम कर रही है। Creatinine हमारे आहार को एनर्जी में बदलने में भी सहायक होता है। अगर हम स्पष्ट तौर पर आपको बताएं तो creatinine लेवल का बढ़ना हमारे शरीर के लिए लाभप्रद नहीं है और इसका दुष्परिणाम किडनी में होने वाली समस्याएं हैं। इसलिए हमें creatinine लेवल को कंट्रोल में रखना चाहिए, जिसके लिए कुछ उपाय भी हैं, जिसकी चर्चा हम आज के वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहें। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे channel kidney treatment without dialysis पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं कि किस प्रकार से हम अपने creatinine को कम कर सकते हैं। वैसे तो creatinine को कम करने के काफी तरीके हैं, लेकिन हम आज के वीडियो में उन पांच इंपॉर्टेंट उपायों के बारे में बात करेंगे जिसे कि आप अपने घर बैठे भी कर सकते हैं। नंबर वन, अपने आहार में सोडियम यानी नमक के सेवन को कम करें ताकि हाई ब्लड प्रेशर की समस्या के कम चांसेस बने और हमारी किडनी स्वस्थ रहे। नंबर टू, आप अपनी रोजमर्रा की लाइफ में पानी की एक पर्याप्त मात्रा का सेवन करें जिससे कि आप डिहाइड्रेशन से दूर रहते हैं और आपकी किडनी सही तरीके से वर्क करती है। नंबर थ्री, अपने आहार में प्रोटीन से भरपूर चीजों जैसे मछली, डेयरी प्रोडक्ट से बचें क्योंकि प्रोटीन creatinine को बढ़ाता है। नंबर फोर, अपने आहार में फाइबर से भरपूर चीजों का सेवन करें जो हमारे शरीर में creatinine लेवल को कम करता है। नंबर फाइव, creatinine सप्लीमेंट के प्रयोग से बचें क्योंकि ये creatinine लेवल को बढ़ाता है। आप सप्लीमेंट्स की जगह हर्बल टी का प्रयोग कर सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे ये नुस्खे आपको पसंद आए होंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।